कोविट के चलते पंचायती राज चुनावों को लेकर जिला प्रशाशन ने भी पूरी एहतियात बरतने की हिदायतें जारी कर दी हैं। मतदान के दिन हर मतदान केंदर के बाहर हाथों को धोने वा हाथों को सैनिटाइज करने की पूरी विवस्ता की जाएगी ताकि मतदान केंदर में मतदाता स्वच हाथों के साथ ही प्रवेश कर सके। मतदाता में तापमान अधिक पाया जाता है तो उक्त मतदाता को एक रसीद दी जाएगी ताकि वे समय समापती के बाद आकर अपना मतदान दे सके मतदान केंद्रों से बाहर जो है वो हैंड सैनिटाइजेशन या फिर पानी और साबुन से हाथ धोने का जो है वो एर्रेंजमेंट जो है हर मतदान केंद्रों के बाहर किये जाएंगे और जो स्टाफ मतदान पोलिंग पार्टी के साथ रहेगा वो इसको सुनिश्चित करेगा कि जो जो मद्दान करने के लिए अंदर पोलिंग स्टेशन में घुसेंगे वो सबसे पहले अपना हाथ सानिटाइज करके ही घुसें उसके साथ साथ पोलिंग स्टेशन में भी जो है बहुत जादा उपायुक्त ने कहा कि ग्राम पंचाइज चुनावों के लिए जिला प्रशाशन पूरी तरीके से तयार है और रिटर्निंग अधिकारियों को गाइडलाइन्स जारी कर दी गए है और उनके मताबिकी चुनाव संपन करवाए जाएंगे पंचाइज का मुटिफिकेशन पंचाइज चुनाव की जाएंगे तो उसको लेके स्पेशल गाइडलाइन्स जो है वो जारी कर दिये गए है और सारी जो है प्रक्रिया है चुनाव की नामांकन से लेके मद्दान केंद्रू में और बाद में मतकरना के समय पर धी अलग-अलग समय पे जो जो कोविट की गाइडलाइन्स हैं वो सभी को जो है जारी कर दिये गए हैं स्टाफ को भी ट्रेन किया जा रहा है और उसी के चल से स्पेशल जो है मेजर लेते हुए साथानी बरते हुए जो है वो निर्देश चेडूल के हिसाब से नगत निकायों और पंचाई की राज संधाव के चुनाव जो है वो संधाव